आज मैं आप सभी के बीच में एक ऐसे युवक की कहानी लेकर आई हूँ जिसे महज 25 वर्ष की आयु में ही भगवान का दर्जा प्राप्त हो चुका था। जनमानस उसकी पूजा भगवान की तरह करता था। जी हाँ, मैं बात कर रही हूँ धरती आबा की। मैं बात कर रही हूँ झारखंड राज्य के भगवान बिरसा मुंडा की। दरअसल बात उन दिनों की है जब अंग्रेजों का आतंक अपने चरम पर था। जमींदारों तथा साहूकारों के अत्याचारों के तले जनजाति समाज दबता चला जा रहा था। ऐसे समय में क्रांति की मशाल अपने हाथ में उठाकर अंग्रेजों को नानी याद दिला देने वाले व्यक्ति का नाम होता है भगवान बिरसा मुंडा।
15 नवंबर 1875 में बिहार का दक्षिणी क्षेत्र, जो कि अभी झारखंड राज्य है, के खूंटी जिले के उलीहातू गांव में मुंडा जनजाति में एक गरीब किसान परिवार में एक ऐसे बच्चे का जन्म होता है जिसका नाम इतिहास के पन्नों में दर्ज होने वाला था। बृहस्पतिवार के दिन जन्म होने के कारण उस बालक का नाम बिरसा रखा गया। बिरसा बचपन में भेड़ चराते थे, बांसुरी बजाते थे, अपने प्रचलित भाषा में गीत गाते थे। जंगल और अपनी जनजाति से उनका अपार स्नेह था। सालगा गांव में प्रारंभिक पढ़ाई के बाद उन्होंने चाईबासा इंग्लिश मीडियम स्कूल में पढ़ाई की। वे पढ़ाई में काफ़ी तीक्ष्ण थे। प्रारंभिक शिक्षा प्राप्त करने के बाद उन्होंने अपने पिता से क्रिश्चियन मिशनरी स्कूल में पढ़ने की इच्छा व्यक्त करी। उस समय क्रिश्चियन स्कूलों में दूसरे धर्म के विद्यार्थियों को पढ़ने की अनुमति नहीं थी। फिर न चाहते हुए भी धर्मांतरण करना पड़ा। क्रिश्चियन स्कूल में दाखिल होते ही बिरसा मुंडा का नाम बिरसा डेविड किया गया। अंग्रेजी शिक्षा के दौरान ही बिरसा मुंडा को अनुभव हो चुका था कि अंग्रेज सरकार हम भूमिपुत्रों को जबरन धर्मांतरित कर हमारे हाथ में बाइबल थमा कर हमारी जमीन छीनना चाहती है। दमन की इस नीति का विरोध करते हुए बिरसा स्कूल छोड़कर अपने गांव चले गए। इस दौरान अंग्रेज सरकार ने इंडियन फॉरेस्ट एक्ट 1882 पारित कर आदिवासियों को जंगल के अधिकारों से वंचित कर दिया, जिसके चलते जंगल से सटे इलाकों में अंग्रेज और उनके दलालों की आवाज़ काफ़ी बढ़ चुकी थी। कई क्षेत्रों को दलालों के द्वारा हथिया लिया गया था।
भोले भाले आदिवासी किसानों को जंगल की संपत्ति का इस्तेमाल करने से सख्त मना कर दिया गया था। उन दिनों चेचक और हैजे की बीमारी ने सबको घेर रखा था। हजारों लोग मर रहे थे। ऐसे समय में बिरसा ने अपने आदिवासी लोगों को स्वच्छता और सावधानी के तौर तरीके समझाए और बीमारी को काफ़ी हद तक कंट्रोल किया। इसलिए लोग उन्हें सिंह बोंगा का दूत मतलब भगवान का दूत समझकर पूजने लगे। उन्होंने अपने भाषणों से आदिवासी मुंडाओं को अंग्रेज सरकार और साहूकारों की नीतियों से अवगत करवाया। देखते ही देखते बिरसा की समर्थकों की संख्या हजारों में पहुंच। उन्होंने अपने अनुयायियों का एक दल स्थापित किया, जिसका नाम वीर साइट रखा गया। सन 1895 में बिरसा ने अंग्रेजों की लागू की गई जमींदारी प्रथा और राजस्व व्यवस्था के खिलाफ लड़ाई के साथ साथ जंगल जमीन की लड़ाई छेड़ी। बिरसा ने सूदखोर महाजनों के खिलाफ जंग का ऐलान किया। यह विद्रोह मात्र नहीं था, आदिवासी अस्मिता, स्वतंत्रता और संस्कृति को बचाने के लिए एक संग्राम था। उलगुलान उलगुलान मतलब प्रचंड विद्रोह। बिरसा ने अबुवा दिशुम अबुवा राज यानी हमारा देश हमारा राज का नारा दिया। देखते ही देखते छोटा नागपुर के सभी आदिवासी जंगल दावेदारी के लिए एकजुट हो गए। अंग्रेज सरकार के पांव उखड़ने लगे। महाजन, जमींदार उलगुलान के भय से कांपने लगे। अंग्रेजी सरकार ने बिरसा के उलगुलान को दबाने की हर मुमकिन कोशिश की, लेकिन आदिवासियों के युद्ध के सामने उनकी कुछ नहीं चली। बिरसा और उनके अनुयायियों ने अंग्रेजों की नाक में दम करके रखा था। सन 1899 को दिसंबर महीने में क्रिसमस की रात पूर्ण क्रांति की घोषणा करते हुए उन्होंने अंग्रेजों और उनके दलालों के ऊपर भारी आक्रमण किया। इस हमले में कई दलाल, अंग्रेज अधिकारी मौत के घाट उतार दिए जाते हैं। कई पुलिसकर्मियों को भी मार दिया जाता है। उनकी संपत्ति को जलाया गया। इस घटना से दलाल और जमींदार बिरसा के नाम से भयभीत हो उठते हैं। अंग्रेज सरकार बिरसा पर पाँच सौ रुपये का इनाम रखती है। पाँच सौ रुपये उस समय एक बहुत बड़ी रकम हुआ करती थी।
जनवरी 1900 में डोम्बरी पहाड़ी पर बिरसा अपने विशाल जनसभा को संबोधित कर रहे थे। तभी अंग्रेज सिपाही उन्हें चारों तरफ से घेर लेते हैं। अंग्रेज आदिवासियों के बीच भीषण संघर्ष होता है। बंदूकों का सामना यह धनुष भाला कब तक कर पाते। औरतों और बच्चे समेत बहुत सारे लोग मारे गए। अंत में स्वयं बिरसा भी 3 फरवरी 1900 को चक्रधरपुर में गिरफ्तार कर लिए जाते हैं। जल, जंगल, जमीन के अधिकार को प्राप्त करने निकला यह तूफान आखिरकार गिरफ्तार हो जाता है। गिरफ्तारी के दौरान अंग्रेज सरकार बिरसा पर काफ़ी जुल्म करती है। कई अत्याचार सहने के बाद 9 जून सन 1900 के दिन बिरसा को वीर गति प्राप्त होती है। बिरसा ने केवल अपने 25 साल के जीवन में समस्त देशवासियों को स्वाभिमान और स्वतंत्रता का अद्भुत पाठ पढ़ाया। मुंडा जनजाति आज भी बिरसा को भगवान बिरसा के रूप में याद करती है। उनकी मृत्यु के दिन को बलिदान दिवस के रूप में मनाया जाता है। बिरसा मुंडा के अद्भुत संकल्प और साहस को हम सब नमन करते हैं। भगवान बिरसा मुंडा की जय।